नमस्कार प्यारे बच्चों, कल हमने कोडेट्स स्टार्ट किए थे। तो कल हमने कोडेट्स के बारे में बेसिक सी चीज़ें देखी थी। आज हम पढ़ेंगे वो कोडेट्स का classification पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो, कोडेट का जो classification है उसको टू ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। पहला कौन सा है? एक्रिनेटा है। दूसरा कौन सा है? क्रिएनेटा। अभी जो एक्रिनेटा है इसके अंतर्गत लोअर कोडेट्स और प्रोटोकोडेट्स आते हैं, और जो क्रिएनेटा है इसके अंतर्गत हायर कोडेट्स और you chordates आते हैं, ठीक है। अब ये जो एक्रिनेटा है इसको भी दो सब फाइलम में क्या किया गया है? डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो देखो, एक तो है यूरोकोडेटा और दूसरा यहाँ पर क्या है? सिफेलोकोडेटा है, ठीक है। तो जो एक्रिनेटा ग्रुप है उसके दो सब फाइलम हैं, यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा। दूसरा ग्रुप कौन सा था अपना? क्रिएनेटा था। देखो एक बार ये आपकी जो classification की जो आउटलाइन है वो आपके माइंड में क्लियर हो जाए, फिर हम क्या करेंगे, डिटेल से पढ़ेंगे। अब देखो यहाँ पर दूसरा ग्रुप कौन सा था भाई? क्रिएनेटा था। क्रिएनेटा के अंतर्गत यूकोडेटा आता है, और जो क्रिएनेटा ग्रुप्स है इसका एक सब फाइलम है और वो कौन सा है? वर्टिब्रेटा है। अब ये जो वर्टिब्रेटा है इसके भी दो डिवीजन हैं, ठीक है। दो कौन कौन से हैं देखो भाई, दो कौन कौन से हैं? एक तो है एग्नेथा और दूसरा कौन सा है? गैनेथोस्टोमेटा। एग्नेथा यहाँ पर जो जबड़े हैं वो क्या होंगे? प्रेजेंट होंगे, नहीं सॉरी एब्सेंट होंगे। ए का मतलब क्या होता है? एब्सेंट होता है। और गैनेथोज का मतलब होता है जा, यानी जबड़े। जबड़े यहाँ पर क्या होंगे? एब्सेंट होंगे, जबकि गैनेथोस्टोमेटा में जबड़े क्या होंगे? प्रेजेंट होंगे, ठीक है। अब ये जो अग्नेथा है इसके भी दो क्लासेस हैं। दो कौन कौन सी है देखो, एक है यहाँ पर ऑस्ट्रियोकोडर्मी और दूसरी है यहाँ पर साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है। तो अग्नेथा की कितनी क्लासेस हैं? दो क्लासेस हैं, एक यहाँ पर ऑस्ट्रियोकोडर्मी है और दूसरी यहाँ पर क्या रहेगी? साइक्लोस्टोमेटा रहेगा, ठीक है। अब देखो दूसरा अपना कौन सा है? गैनेथोस्टोमेटा। यहाँ पर जबड़े क्या होंगे? प्रेजेंट होंगे, ठीक है भाई। गैनेथोज का मतलब क्या होता है? जबड़े होता है, जोज होता है, तो ये यहाँ पर क्या मिलेंगे आपको? प्रेजेंट मिलेंगे। इसकी दो सुपर क्लास हैं। दो सुपर क्लास कौन कौन सी हैं देखो आगे, कौन कौन सी हैं भाई सुपर क्लास? एक तो पीसीज है, ठीक है, और दूसरी यहाँ पर क्या है? टेट्रापोडा है। जो पीसीज है इसको भी थ्री क्लासेस में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एक तो है प्लेकोडर्मी, दूसरी है यहाँ पर कॉन्ड्रियोक्थीज और तीसरी है यहाँ पर ऑस्टियोक्थीज, ठीक है। जो कॉन्ड्रियोक्थीज है यहाँ पर जो कार्टिलेजिस फिशेस हैं वो मिलेंगी, ठीक है। ऑस्टियोक्थीज है यहाँ पर बोनी फिशेस मिलेंगी। जो टेट्रापोडा है उसकी चार क्लासेस हैं, कौन कौन सी? एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एविज और क्या रहेगी? मैमेलिया। तो ये था एक आउटलाइन कोडेट के classification की। तो समझ में आ गई होगी, हैं? आ गई ना?
एक बार फिर से देखो, यहाँ से हमने शुरुआत की। देखो आ, क्या पढ़ रहे हैं, classification किसका, कॉर्डेट का। दो ग्रुप्स में इसको डिवाइड किया गया है, एक है एक्रिनेटा और दूसरा यहाँ पर क्या है, क्रिएनेटा। ठीक है, एक्रिनेटा के अंतर्गत लोअर कॉर्डेट और प्रोटोकॉर्डेट शामिल होते हैं, जबकि क्रिएनेटा के अंतर्गत हाई कॉर्डेट और क्या शामिल होते हैं, you chordate शामिल होते हैं। अब ये जो एक्रिनेटा है इसके भी कितने फाइलम हैं, सब फाइलम है, कितने, दो। कौन कौन से, एक यूरोकोडेटा है, दूसरा यहाँ पर क्या रहेगा, सिफेलोकोडेटा रहेगा। दूसरा ग्रुप कौन सा था, क्रिएनेटा था। क्रिएनेटा के अंतर्गत you chordata आता है और इसका एक सब फाइलम है कौन सा, वर्टिब्रेटा। इसके दो डिवीजन होते हैं, एक एग्नेथा होता है जिसमें जबड़े क्या रहेंगे, एब्सेंट रहेंगे, जबकि जो गैनेथोस्टोमेटा है उसमें जबड़े क्या रहेंगे, प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, अभी जो एग्नेथा है इसकी दो क्लासेस होती है, दो कौन सी, एक ओस्टियोकोडर्मी होती है और दूसरी यहाँ पर साइक्लोस्टोमेटा होता है। अभी जो गैनेथोस्टोमेटा है इसके अंतर्गत जबड़े प्रेजेंट मिलेंगे और इसकी दो सुपर क्लासेस होती हैं। दो सुपर क्लासेस में कौन कौन सी है, देखो एक तो पीसीज होगी जिसमें आ, क्या आता है भाई, जो पीसीज है इसमें फिश वगैरह आती है, और इसकी भी कितनी क्लासेस होती है, तीन क्लासेस होती हैं, प्लेकोडर्मी, कॉन्ड्रियोक्थीज और ऑस्टियोक्थीज। ठीक है, और दूसरी यहाँ पर जो सुपर क्लास रहेगी वो टेट्रापोडा रहेगी, इसमें एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एविज और क्या आता है, मैमेलिया। तो ये एक आउटलाइन है, फिर से रिपीट कर दिए। अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे एक्रिएनेटा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो हम क्या पढ़ेंगे, एक्रिएनेटा पढ़ेंगे। ठीक है, एक्रिएनेटा के अंतर्गत देखो प्रोटोकोडेट आता है और लोअर कोडेट आता है। ठीक है, अब ये जो एक्रिएनेटा है, अब देखो वर्ड के नाम से ही पता चल रहा है, ए का मतलब क्या होता है, एब्सेंट होता है, और क्रिएनेटा मतलब यहाँ पर क्रेनियम और हेड क्या होंगे, एब्सेंट होंगे, रटने की जरूरत ही नहीं है। अब कल भी मैंने बताया था कि जो प्रोटोकोडेट्स होते हैं उनमें नोटोकोड जीवन भर पाई जाती है। क्या होता है, जीवन भर पाई जाती है, वो वर्टिब्रल कॉलम या फिर बैकबोन में क्या नहीं होती, रिप्लेस नहीं होती। बस यही बात लिखी हुई है यहाँ पर कि जो नोटोकोड नोटोकोड प्रेजेंट होती है प्रोटोकोडेट्स में जीवन भर, और वो नोटोकोड यहाँ पर वर्टिब्रल कॉलम और बैकबोन में क्या नहीं होती, रिप्लेस नहीं होती। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये जो एक्रिनेट्स हैं ये कोडेट तो होते हैं बट not vertebrate, ये लाइन आपको ध्यान रखनी है। यानी जो एक्रिनेट्स हैं वो कोडेट तो होते हैं लेकिन वर्टिब्रेट नहीं होते हैं। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा। आगे देखो यहाँ पर जो एक्रिनेट्स होते हैं उनमें, ये मैंने आपको बता दिया पहले ही कि क्रेनियम और ब्रेन क्या होगा, एब्सेंट होगा। ठीक है, और ये स्ट्रिक्टली कैसे होते हैं, मैराइन होते हैं। डेवलपमेंट यहाँ पर आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों देखने को मिल सकता है, यानी लार्वल फॉर्म प्रेजेंट हो भी सकती हैं या फिर नहीं भी हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पर जो फेरेंजियल गिल स्लिट्स हैं वो फाउंड लाइफ टाइम यहाँ पर क्या होती है, प्रेजेंट होती है। ये लाइन मैंने आपको कल भी बताई थी, है ना। ग्रसनीय क्लोम दरारें जीवन भर उपस्थित होती हैं प्रोटोकोडेट्स में, और प्रोटोकोडेट्स में जो नोटोकोड है वो भी जीवन भर प्रेजेंट होती है, उपस्थित होती है। प्रो, प्रोटोकोडेट्स में नोटोकोड रिप्लेस नहीं होती है वर्टिब्रल कॉलम और बैकबोन में, ये बात बता चुकी हूँ। आगे देखो, ये जो एक्रिएनेटा है इसके दो सब फाइलम हैं, कौन कौन से हैं देखो भाई, दो कौन कौन से बताए थे, अभी बताया था ना, यूरोकोडेटा। यूरोकोडेटा को ट्यूनिकेटा भी कहा जाता है, दूसरा यहाँ पर रहेगा सिफेलोकोडेटा। अब यहाँ पर जो हम पढ़ेंगे वो पहला ही पढ़ेंगे यूरोकोडेटा। यूरोकोडेटा को ट्यूनिकेटा भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखो ये जो यूरो वर्ड है ना, इसका मतलब क्या होता है, टेल होता है। यूरो का मतलब ही क्या होता है, टेल होता है, ठीक है। आगे देखो, ये जो यूरोकोडेटा है इसके ऑर्गेनिज्म स्ट्रिक्टली क्या होते हैं, मैराइन होते हैं, मतलब समुद्र में रहते हैं ये, और इनमें नोटोकोड लार्वा की टेल में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है, लार्वा की टेल में पाई जाती है। देखो यूरो का मतलब ही क्या होता है, टेल होता है। तो नोटोकोड कहाँ पर प्रेजेंट होगी भैया, टेल में प्रेजेंट होगी। देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी है, है ना, इसलिए इन्हें यूरोकोडेटा कहा जाता है। भाई यूरोकोडेटा को ट्यूनिकेटा भी कहा जाता है। यूरोकोडेटा के अंतर्गत जो ऑर्गेनिज्म आते हैं वो समुद्र में रहते हैं। इनमें जो नोटोकोड है वो लार्वा की टेल में प्रेजेंट होती है, यही रीजन है इनको यूरोकोडेटा कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे देखो, इनके शरीर पर कार्बोहाइड्रेट से बना आवरण पाया जाता है। किससे? कार्बोहाइड्रेट से बना हुआ आवरण पाया जाता है। किनके शरीर पर? क्या पढ़ रहे हैं? यूरोकोडेटा। यूरोकोडेटा के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी बॉडी पर कार्बोहाइड्रेट का एक कवर पाया जाता है जिसे ट्यूनिसिन कहते हैं, इसलिए इन्हें ट्यूनिकेट्स कहते हैं और यही रीजन है इनको ट्यूनिकेटा कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। Retrogressive, very very important, retrogressive metamorphosis पाया जाता है। रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस को हिंदी में प्रतिगामी कायांतरण कहा जाता है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं यहाँ पर कि मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, तो सीधी सी भाषा में आप क्या कहोगे? भाई लार्वा है वो तो लेस डेवलप होता है और फिर वो लार्वा किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। वो एडल्ट मोर डेवलप होगा किससे? लार्वा से। ये तो सीधा सीधा है, लेकिन प्रतिगामी का मतलब क्या होता है? उल्टा होता है। अब उल्टा कैसे होता है यहाँ पर देखो, उल्टा कैसे होता है रे? <laughs> अब देखो, more develop larva less develop adult में क्या होता है, बदल जाता है। ठीक है, ये होता है रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, यानी जो लार्वा होगा वो ज़्यादा विकसित होगा किससे, एडल्ट से। भाई जो मोर डेवलप लार्वा है वो जैसे ही एडल्ट में बदलेगा ना तो उसके बहुत सारे करेक्टर का क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। इसी को रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस कहा जाता है। यहाँ पर जो डेवलपमेंट होगा वो इनडायरेक्ट होगा। अब इनडायरेक्ट होगा इसका मतलब वहाँ पर लार्वल फॉर्म क्या होगी, प्रेजेंट होगी, और यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, टैडपोल लार्वा। ठीक है, आगे देखो, यहाँ पर जो लार्वा है वो कैसा होता है भैया, फ्री स्विमिंग होता है, मतलब स्वतंत्र रूप से तैरता है। जबकि जो एडल्ट है वो कैसा होता है, ससाइल होता है, स्थानबद्ध होता है, एक स्थान पर चिपका हुआ होता है। जबकि लार्वा क्या होता है, अपने हिसाब से घूमता है, फ्री। ठीक है, सीलियरी फीडर्स यहाँ पर पाए जाते हैं। सीलियरी फीडर्स क्या होते हैं, ये जो फूड मैकेनिज्म होती है ना, फूड को अंदर लेने की जो प्रोसेस होती है उसी को सीलियरी फीडर्स कहा जाता है। आगे देखो, यहाँ पर एक्सक्रीशन होता है, किसके द्वारा होता है भाई, देखो नेफ्रोसाइट्स और पाइलोरिक ग्लैंड पाई जाती है एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन के लिए। रेस्पिरेटरी पिगमेंट यहाँ पर वेनेडियम होता है। क्या होता है, वेनेडियम होता है। क्या पढ़ रहे हैं, यूरोकोडेटा पढ़ रहे हैं। ठीक है, गोनेड यहाँ पर प्रेजेंट हैं और प्रत्येक गोनेड में ओवरी व टेस्टिस दोनों होते हैं और इसे ओवोटेस्टिस कहते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, हर्डमानिया, क्या है, हर्डमानिया। हर्डमानिया को सी स्क्वेट कहा जाता है, सी पोटैटो भी कहा जाता है। सी स्क्वेट बहुत बार पूछा गया है। हर्डमानिया को क्या कहा जाता है, सी स्क्वेट कहा जाता है और सी पोटैटो भी कहा जाता है। डायग्राम मैं अभी आपको दिखा दूंगी। पायरोसोमा, ठीक है, क्या है भैया, पायरोसोमा। और ये जो पायरोसोमा है ये बायोल्यूमिनेसेंट ऑर्गेनिज्म है। और तीसरा जो एग्जाम्पल है अपना वो साल्पा, और चौथा यहाँ पर डोलियोलम। ठीक है, तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल किसके हैं, किसके हैं भाई, पढ़ क्या रहे हैं, यूरोकोडेटा। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल यूरोकोडेटा के हैं। अब आगे देखो, यहाँ पर हम एक्रिनेटा का जो, अ, अपना सेकंड सब फाइलम सिफेलोकोडेटा स्टार्ट करने से पहले ऊपर वाले की जो डायग्राम है वो देख लेते हैं। देखो ये रहा हर्डमानिया, क्या है, हर्डमानिया। देखो भाई इस तरीके से होता है ये हर्डमानिया। और ये क्या है, ये पायरोसोमा है। ठीक है, ये देख लो पायरोसोमा है। और ये है साल्पा, क्या है, देखो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है ये साल्पा। और ये है डोलियोलम, देख लो डोलियोलम, ये है साल्पा और ये क्या है, पायरोसोमा, इस तरीके से होता है। और ये यहाँ पर हर्डमानिया है। ठीक है, अब देखो अब हमारा जो सेकंड सब फाइलम है वो कौन सा था? वो सिफेलोकोडेटा है। कौन सा है? सिफेलोकोडेटा, ठीक है। अब देखो एक्रीनेटा पढ़ रहे हैं, पता है ना, एक्रीनेटा पढ़ रहे हैं और एक्रीनेटा के दो सब फाइलम हैं, एक है यूरोकोडेटा और दूसरा है सिफेलोकोडेटा। यूरोकोडेटा पढ़ चुके हैं और अब क्या पढ़ेंगे? सिफेलोकोडेटा पढ़ेंगे। अब देखो इन ऑर्गेनिज्म में नोटोकोड व नर्वकोड हेड से लेकर के टेल तक फैली रहती है, इसलिए इन्हें सिफेलोकोडेट्स कहते हैं। समझ में आ गया भाई? सिफेलो का मतलब ही क्या होता है? हेड होता है, सिर होता है। समझ में आ रहा है ना? देखो नाम से ही याद हो जाती है, रटने की जरूरत ही नहीं है। सिफेलोकोडेटा, सिफेलो का मतलब होता है हेड, और ये जो ऑर्गेनिज्म है इनमें जो नोटोकोड है वो नोटोकोड और नर्वकोड हेड से लेकर के कहाँ तक फैली रहती है? टेल तक फैली रहती हो, और इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है? सिफेलोकोडेट कहा जाता है। आगे देखो सिफेलोकोडेट्स में एडल्ट व लार्वा दोनों में ही फंडामेंटल करेक्टर क्या होते हैं? उपस्थित होते हैं, इसीलिए इन्हें फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट एनिमल्स कहा जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट कहा जाता है, तो उसमें आपको यूरोकोडेटा दे देगा, सिफेलोकोडेटा दे, दे देगा और एक दो और आसपास से उठा करके चिपका देगा। तो आपको वहाँ पर क्या करना है? सिफेलोकोडेटा करना है या फिर सिफेलोकोडेट्स करना है, ठीक है। क्यों कहा जाता है इनको फर्स्ट कंप्लीट कॉर्डेट एनिमल्स? क्योंकि यहाँ पर एडल्ट और लार्वा दोनों में ही सभी फंडामेंटल करेक्टर हैं वो यहाँ पर क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। अगर मैं अभी अभी बताया मैंने यूरोकोडेटा का, वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं क्या? नहीं, वहाँ पर तो रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। लार्वा मोर डेवलप होता है किससे? एडल्ट से। जैसे ही लार्वा एडल्ट पे कन्वर्ट होगा तो वहाँ पर बहुत सारे करेक्टर का क्या हो जाता है? लॉस हो जाता है, ठीक है। अब देखो ये स्ट्रिक्टली कैसे होते हैं? मैराइन होते हैं। अरे कैसे होते हैं? मैराइन होते हैं, ठीक है भाई, समुद्र में रहते हैं। और समुद्र में भी ध्यान रखना, ये जो सैलो वाटर होता है ना, मतलब कम गहरा पानी होता है ना, वहाँ पर ये पाए जाते हैं। तो डायग्राम तो वही है जो पहले वाले यूरोकोडेटा के हैं, वो मैंने आपको बता दिए ये वाला। अब देखो बॉडी फिश की तरह होती, किसकी बात चल रही है? सिफेलोकोडेटा की चल रही है। बॉडी उनकी फिश की तरह होती है, कंप्रेस्ड होती है, थोड़ी चिपकी हुई होती है। दिखा दूंगी डायग्राम अभी आएगा। बॉडी कैसी होती है? सेगमेंटेड यानी खंडित होती है। यहाँ पर पेड अपेंडेजेज यानी युग्मित उपांग तो क्या होते हैं? अनुपस्थित होते हैं। केवल अनपेड मीडियन फिन्स यहाँ पर क्या होगा? प्रेजेंट होगा। तो ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है। आगे देखो यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम क्या मिलेगा भैया? कंप्लीट मिलेगा।
किसमें मिलेगा कंप्लीट? सिफेलोकॉर्डेटा में मिलेगा, ठीक है। इनमें व्हील ऑर्गन या सीलिएटेड ऑर्गन ऑफ मूलर पाया जाता है। किन में पाया जाता है? सिफेलोकॉर्डेटा में पाया जाता है। ये क्या काम करता है? ये भोजन को अंतर्ग्रहण करने में मदद करता है, यानी भोजन को अंदर ले जाने में क्या करता है? मदद करता है। और ये ऑर्गन जल में सर्कुलर करंट उत्पन्न करता है और इसलिए इन्हें सीलियरी फीडर्स भी कहते हैं। समझ में आ गया भाई? यहाँ पर एक सीलिएटेड ऑर्गन ऑफ मूलर पाया जाता है। क्या काम करता है? फूड को अंदर ले जाता है। किस तरीके से ले, लेकर के जाता है? जल में करंट पैदा करता है और सीलियरी फीडर्स मैकेनिज्म के द्वारा फूड को अंदर ले जाता है। समझ में आ गया होगा। रेस्पिरेटरी पिगमेंट यहाँ पर क्या होता है? अब्सेंट होता है। अगर मैं यूरोकोडेटा में पूछूं, अभी अभी बताया है कौन सा प्रेजेंट होता है? वेनेडियम प्रेजेंट होता है, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर सर्कुलेटरी सिस्टम है वो कैसा रहेगा? क्लोज टाइप का रहेगा। कैसा रहेगा भैया? क्लोज टाइप का रहेगा। हार्ट यहाँ पर क्या होता है? अब्सेंट रहता है। लिख लेना, यहाँ पर क्या होता है? अब्सेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर dorsal tubular nerve cord present होती है। ब्रेन यहाँ पर क्या रहेगा? अब्सेंट रहेगा, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर न्यूमरस फेरेंजियल गिल स्लिट्स क्या होती हैं? प्रेजेंट होती हैं। अनेक ग्रसनी क्लोम दरारें यहाँ पर आपको प्रेजेंट मिलेंगी। आगे देखो, यहाँ पर जो एक्सक्रीशन है, एक्सक्रीशन वो प्रोटोनेफ्रीडिया के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? प्रोटोनेफ्रीडिया के द्वारा होता है। प्रोटोनेफ्रीडिया के अंदर फ्लेम सेल्स और सोलेनोसाइट्स क्या होती हैं? प्रेजेंट होती हैं। भाई मैं ये पूछूं कि सिफेलोकोडेटा में एक्सक्रीशन कैसे होता है, तो आप कहोगे प्रोटोनेफ्रीडिया के द्वारा होता है और उसके अंदर फ्लेम सेल्स और क्या प्रेजेंट होती हैं? सोलेनोसाइट्स प्रेजेंट होती हैं। Hexac nephridium also found meant for excretion. Hexac nephridium है वो भी क्या करता है? एक्सक्रीशन का काम करता है, उत्सर्जन का काम करता है। यहाँ पर जो रिप्रोडक्शन होगा वो कैसा होगा? सेक्सुअल होगा। यहाँ पर फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल होगा, यानी बाह्य निषेचन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। डेवलपमेंट यानी परिवर्धन की बात करें तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, इनडायरेक्ट होता है, ठीक है। एग्जाम्पल एम्फियोक्सिस, और एम्फियोक्सिस को लेंसलेट भी कहा जाता है। इसकी जो लार्वल स्टेजेज हैं वो ब्रैंक्यूस्टोमा और एसिमेट्रॉन है, ठीक है। तो डायग्राम आपको दिखा दूंगी, लेकिन आपको एग्जाम्पल क्या है याद रखने हैं। अब आगे हम क्रिनेटा, ये हम कल पढ़ेंगे, लेकिन हाँ एम्फियोक्सिस का डायग्राम एक बार देख लो, ये रहा।
इस तरीके से होता है। ये दिख रहा है आपको, ये क्या है, एम्फियोक्सिस है, जिसका दूसरा नाम लेंसलेट है, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है, अभी अभी बताया इसकी बॉडी कैसी होती है, कंप्रेस्ड होती है, चपटी होती है, यानी ऐसे दबी हुई होती है, ठीक है। तो ये था। और आज मैंने आपको क्या-क्या बता दिया, एक बार फिर से नज़र डालते हैं। देखो मैंने आपको बताया कोडेट का classification दो ग्रुप्स में डिवाइड होते हैं, एक्रिनेटा और क्रिएनेटा। एक्रिनेटा को भी दो सब फाइलम में डिवाइड किया गया है, यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा, ठीक है। अब दूसरा ग्रुप यहाँ पर क्रिएनेटा है, इसका एक सब फाइलम है वर्टिब्रेटा और इसके दो डिवीजन है, एग्नेथा और गैनेथोस्टोमेटा। ये जो एग्नेथा है इसकी भी दो क्लास हैं, ऑस्टियोकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा, और जो गैनेथोस्टोमेटा है इसकी दो सुपर क्लास हैं। सुपर क्लास में एक फिशिज आती है और दूसरी कौन सी रहेगी, टेट्रापोडा रहेगा। अब जो फिशिज है उसमें भी तीन क्लासेस हैं, प्लेकोडर्मी, कॉन्ड्रियोक्थीज, ऑस्टियोक्थीज, और यहाँ पर है जो टेट्रापोडा उसमें भी चार क्लासेस आती हैं, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एविज और मैमेलिया। ये इसमें से हमने क्या-क्या पढ़ लिया, ये पढ़ लिया। एक्रिनेटा को दो सब फाइलम यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा में डिवाइड किया, ये हम पढ़ चुके हैं। आज यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। कल जो यहाँ पर हम पढ़ेंगे वो क्रेनिएटा स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।